हेलो स्टूडेंट्स, मैं विकास और मैं आप सभी का Knowledgebeem YouTube channel के एक नए वीडियो में पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में मैं क्लास टेन के विद्यार्थियों के लिए UP Board Exam 2022 का गृह विज्ञान का क्वेश्चन पेपर आपको शो करने वाला हूं। तो इस क्वेश्चन पेपर को मैं शो करूं उससे पहले आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप अच्छे से जो है इंग्लिश का प्रिपरेशन करना चाहते हैं Board Exam के लिए तो हमारे चैनल के जो है प्लेलिस्ट में जाकर चेक करेंगे तो आपको इंग्लिश ग्रामर का कंप्लीट जो है प्रिपरेशन देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ हमारे मोबाइल एप्लीकेशन Knowledgebeem को भी आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से मैं आपको क्वेश्चन पेपर या स्पष्ट कर देता हूं। तो देख सकते हैं पेपर में सबसे पहले आपको अपना अनुक्रमांक फिलअप करना है, उसके बाद आपको अपना नाम फिलअप करना है, उसके बाद पेपर का कुछ कोडिंग है। सन 2022 के लिए गृह विज्ञान का क्वेश्चन पेपर है केवल बालिकाओं के लिए। यह हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन में जो है क्वेश्चन दिए गए हैं, अर्थात हिंदी भाषा में भी और इंग्लिश भाषा में भी। नोट के रूप में लिखा है प्रारंभ के पंद्रह परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। इसके बाद आपका सामान्य निर्देश है, पहला है सभी प्रश्न अनिवार्य है, दूसरा निर्देश है प्रश्न पत्र में बहुविकल्पी, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय चार प्रकार के प्रश्न हैं। उनके उत्तर हेतु निर्देश प्रत्येक प्रकार के प्रश्न के पहले दिए गए हैं। ठीक है, जैसा निर्देश दिया जाएगा वैसा आपको करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए निर्देश दिया, प्रश्न संख्या एक और दो बहुविकल्पी है, उन प्रश्नों में प्रत्येक के चार चार वैकल्पिक उत्तर दिए गए हैं, उनमें से सही विकल्प चुनकर क्रमवार अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। इसके बाद सेम यही इंस्ट्रक्शन जो मैंने आपको हिंदी में पढ़कर बताया वही इंस्ट्रक्शन इंग्लिश में लिखा हुआ है, तो आप इन्हें वीडियो जो है रोक कर आसानी से पढ़ सकते हैं। ठीक है, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन पेपर आपका स्टार्ट हो रहा है। इसमें पहले का क वाला क्वेश्चन है, किसी परिवार का निश्चित अवधि में होने वाला आय व्यय का लेखा जोखा कहलाता है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसमें जो है सही ऑप्शन जो है वह है बजट। तो यहाँ पर जो बजट है वही सही ऑप्शन है, अगर आपने टिक किया होगा तो वह सही है। इसके बाद आपका ख वाला क्वेश्चन है, श्वसन क्रिया में रक्त का शुद्धिकरण कौन सी गैस द्वारा होता है। तो यहाँ पर चार जो है ऑप्शन दिया गया है। बहुत ही बहुत ही यह नॉर्मल क्वेश्चन है, थोड़ा सा आपको जो है प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन इसमें जो सही ऑप्शन है मैं आपको बता देता हूँ, ऑक्सीजन जो है वह सही है। इसके बाद आपका ग वाला क्वेश्चन है, गैस्ट्रोइंटराइटिस रोगी के आहार में वर्जित है, क्या वर्जित है? तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, फिर भी मुझे लग रहा है कि इसमें जो है इनमें से गैस्ट्रो गैस्ट्रोइंटराइटिस रोगी के आहार में वर्जित है, क्या वर्जित है? ठोस पदार्थ वर्जित है कि प्रोटीन वर्जित है कि रेशेदार पदार्थ वर्जित है कि इस, इनमें से सभी? तो आपको इसमें बताना है कि कौन सा। तो फिलहाल मैं थोड़ा सा इसमें कंफ्यूज हूँ, तो आप बताइएगा कमेंट करके कि आपको कौन सा इसमें उत्तर जो है सही लगता है।
इसके बाद आपका घ वाला क्वेश्चन है, भूस्खलन के कारण है। तो भूस्खलन के क्या कारण हैं? औद्योगिकरण की, नगरीकरण की, वनों की कटाई या इनमें से सभी। तो इसमें जो सही ऑप्शन है वह है इनमें से सभी, ठीक है, यही जो है सही ऑप्शन है। इसके बाद हम लोग यही सेम क्वेश्चन देख सकते हैं, यहाँ पर इंग्लिश में लिखा हुआ है, इंग्लिश वर्जन में, आप चाहो तो इंग्लिश लैंग्वेज में भी समझ सकते हैं। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ क्वेश्चन ताकि आप कमेंट ना करें कि इंग्लिश लैंग्वेज में आपने क्वेश्चन नहीं दिखाया। इस साइड आते हैं तो आपका क्वेश्चन नंबर जो सेकंड है वही स्टार्ट हो रहा है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का क्या है, शरीर का तापमान नापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो जाहिर सी बात है थर्मामीटर का प्रयोग किया जाता है। ख वाला क्वेश्चन है, खाने का सोडा मिलाकर पकाने से नष्ट होता है, तो विटामिन बी जो है वह नष्ट हो जाता है। तो हम आप अगर विटामिन बी लगाए होंगे तो आपका सही होगा। इसके बाद आपका ग वाला क्वेश्चन है, कपड़ा काटने से पूर्व की जाने वाली क्रिया है। तो कपड़े को श्रिंक करना, कपड़े को इस्त्री करना, यह तीसरा ऑप्शन सही है, पहला व दूसरा दोनों, ठीक है। इसके बाद आपका घ वाला क्वेश्चन है, एक बोतल शरबत का मूल्य पचपन दशमलव पाँच जीरो रुपये अर्थात साढ़े पचपन रुपये हैं, तो चार बोतल शरबत का मूल्य होगा। तो इसी में चार का आप गुणा कर देंगे तो जो है आपको देखने को मिल जाएगा आपका जो है चार पच्चे बीस आप हो गया। तो यहाँ पर जो है आपका तीसरा जो ऑप्शन है वह सही है, ठीक है, तीसरा वाला ऑप्शन। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगर आप दो सौ बाईस रुपये लगाए होंगे तो ठीक होगा। इसके बाद आपका देखिए सेम वही क्वेश्चन जो है इंग्लिश में है, यहाँ पर देख लीजिए आप। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं निर्देश दिया गया है, प्रश्न संख्या तीन और चार अति लघु उत्तरीय हैं, प्रत्येक खंड का उत्तर अधिकतम 25 शब्दों में लिखिए। यहाँ पर निर्देश भी आपको दिया गया है इंग्लिश में, तो आप हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पढ़ सकते हैं। इसका तीसरा का क वाला क्वेश्चन है, पारिवारिक बचत के चार मुख्य लाभ लिखिए। ख वाला क्वेश्चन है, किलोग्राम क्या किलोग्राम क्या मापने की इकाई है, एक किलोग्राम में कितना ग्राम होते हैं। तो जाहिर सी बात है किलोग्राम जो है यह द्रव्यमान मापने की इकाई है और एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं, ठीक है। ग वाला है वायु प्रदूषण के कारण लिखिए। घ है हाथ की सिलाई के प्रमुख प्रकार बताइए। अंग है भोजन को तल कर पकाने की कोई दो हानियाँ लिखिए। इसके बाद यहाँ पर सेम वही क्वेश्चन जो है इंग्लिश में लिखा गया है, आप चाहें तो इन्हें एक एक करके पढ़कर आसानी से समझ सकते हैं।
इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर फोर का क क्वेश्चन है, अस्थि भंग के कोई दो लक्षण लिखिए। ख है, अशुद्ध जल के सेवन से उत्पन्न किन्हीं चार रोगों के नाम लिखिए। ग है, सिलाई किट में फिंगर कैप का क्या कार्य है। इसके बाद घ वाला क्वेश्चन है, भोजन को पकाने की चार प्रमुख विधियों के नाम लिखिए। अंग है प्रस्व प्रश्वसन और निश्वसन से आप क्या समझती हैं। इसके बाद सेम वही क्वेश्चन जो है आपका यहाँ पर इंग्लिश में है, आप इन्हें चाहें तो पढ़ सकते हैं। ठीक है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो निर्देश के रूप में दिया है प्रश्न संख्या पाँच से सात तक लघु उत्तरीय है, जिनके प्रत्येक खंड का उत्तर लगभग पचास शब्दों के अंतर्गत दीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं पांचवा का क वाला क्वेश्चन है, सर्वोत्तम बजट किसे कहते हैं, वर्णन कीजिए। इसमें अथवा करके आपका क्वेश्चन है अतिसार अर्थात डायरिया से बचाव के उपाय लिखिए। ख है वस्त्रों की सिलाई करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अथवा करके है भोजन परोसने की बूफे शैली का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश में है, आप देख लीजिए इनको भी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का क है, रोगी के ताप का चार्ट बनाने की विधि लिखिए। अथवा करके है चार कली का पेटीकोट बनाने में कलियों को जोड़ते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इसके बाद ख है मोच आने पर क्या सामान्य उपचार किया जाना चाहिए। अथवा करके आपका है मियादी बुखार के रोगी की पोषकीय आवश्यकताओं का संक्षिप्त विवरण दीजिए। सेम वही क्वेश्चन जो है यहाँ पर इंग्लिश में लिखे गए हैं, आप इन्हें पढ़ सकते हैं वीडियो को रोक करके। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर सेवन का क्या है, आठ प्रतिशत वार्षिक, आठ प्रतिशत साधारण वार्षिक ब्याज की दर से आठ हज़ार रुपये का तीन वर्ष का कितना ब्याज होगा। इसके बाद अथवा करके इसी में आपका क्वेश्चन पूछा है, बर्फ की थैली का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है। इसके बाद आपका इसमें ख वाला क्वेश्चन है, फेफड़े की आंतरिक बनावट पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए अथवा ध्वनि प्रदूषण पर नियंत्रण के उपाय लिखिए। सेम यही क्वेश्चन आपका इंग्लिश में है, आप देख लीजिएगा। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो अगला है उससे पहले निर्देश है, प्रश्न संख्या आठ से दस तक दीर्घ उत्तरीय है। प्रश्न संख्या आठ व नौ में विकल्प दिए गए हैं, प्रत्येक प्रश्न के एक ही विकल्प का उत्तर लिखना है। प्रत्येक प्रश्न का लगभग उत्तर सौ शब्दों में लिखिए। सेम यही निर्देश आपको इंग्लिश में दिखाई दे रहा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका आठ है, लेडीज कुर्ता बनाने के लिए किन नापों की आवश्यकता होती है। अट्ठारह वर्षीय लड़की के कुर्ते की ड्राफ्टिंग कीजिए। अथवा करके इसमें क्वेश्चन है, कृत्रिम श्वसन से क्या तात्पर्य है, कृत्रिम श्वसन प्रदान करते समय क्या सावधानियां रखनी चाहिए। इसके बाद सेम यही क्वेश्चन आपका इंग्लिश में है, आप देख लीजिएगा।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है कि आहार के विभिन्न पौष्टिक तत्वों पर पाक क्रिया का क्या प्रभाव पड़ता है, अथवा करके भी क्वेश्चन है घरेलू कचरे का विसर्जन करने के लिए किन तथ्यों का ध्यान रखना चाहिए। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर नाइन का जो है वह इंग्लिश में लिखा हुआ है, देख सकते हैं। इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, पारिवारिक बचत के विनियोग के किन्हीं चार साधनों का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो स्टूडेंट्स यह था कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए UP Board Exam 2022 का होम साइंस का क्वेश्चन पेपर, जिसे मैंने काफ़ी हद तक आपको अच्छे से स्पष्ट करने का प्रयास किया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much watching this video.